तुम जैसे नालाइक मुझे को बरबाद करोगे, तुम लोगों के बाप दादां को भी मैंने लोहे के चने चबाए हैं, आज मैं, अगर तुम लोगों जैसे लोगों की चलती न, मूवी माफिया और तुम जैसे सडे हुए, सूडो जर्नलिस्ट की चलती, तो आज मैं इंडिया की टॉप अक्ट्रेस और हाइस्ट पेर अक्ट्रेस नहीं होती, मैं तुम्हारे सामने हाँ जोडती हो और कहरी हूँ कि प्लीज मुझे बैं करो, तो तीन चाल लोगों ने मिलकर मेरे खिलाफ एक कोई गिल्ड बनाए है, तो उसकी कोई माननेता ही है और तो आज मैं अपनी जो हमारी इंडियन मीडिया है उसके बारे में आपसे कुछ कहना चाहती हूँ, लेकिन मैं यह जरूर कहूंगी कि ऐसा नहीं है कि हर जगा अच्छे लोगों के साथ में कुछ बुरे लोग भी होते हैं, और जो मीडिया है उसने जितना मुझे प्रोटसा उनकी मैं हमेशा अभारी रहूँगी, लेकिन जो दीमक की तरह, जो एक सेक्शन मीडिया का है, जो हमारे देश में दीमक की तरह लगा हुआ है, और उसको दीरे दीरे करके उसके गरिमा को, उसके समिता को, देश की इंटेगरिटी को, देश की एकता को आए दिन अटैक करत अपने गंदे भद्दे विचार देश द्रोहिता के जो विचार है वो अपनी सबके सामने रखते हैं और इनके खिलाब अमारे किसी भी तरह का कोई भीना पैनल्टी है और ना ही कोई सजा है तो इस चीज से मुझे बहुत ही जादा खेस लगे और मैं अपने आप में ही यह डिसाइड कर लिया कि यह जो दोगलिंग मीडिया है यह जो बिकाव मीडिया है जो खुद को लिबरल कहती है से क्यूलर कहती है औ यह लोग सुडो लिबरल है और यह लोग बिलकुल भी सेक्यूलर नहीं है अगर यह सेक्यूलर होते तो हमेशा धार्मिक चीजों को लेके देश की एक तापत हमेशा परहार नहीं करते ऐसे ही एक जिंदी से जनरलिस्ट को मैं एक तो दिन पहले एक प्रेस कांफरेंस में मि अवर्ड एंवर्टमनमें डेके दिन मैंने ब्लास्टिक बेन को लेके एक कैम्पइन किया था जिसमें गलाफ प्लास्टिक के खिलाफ एश्य योगा सेंटर के साथ में काफी कुछ एक्टिविटीज की थी इस जनलिस्ट को मैंने उसकी खिल्ली उडाते होई देखा फिर मैंन काउ स्लोटर के अंगेंस्ट, एनिमल क्रूलिटी के अंगेंस्ट, एक कैब बिन किया, उसका भी ये मजाग उडा रहा था, एक शहीद पे मैंने फिल्म बनाई, उसके नाम के खिली उडा रहा है, और प्लीज आप ये गौर तलब ये है, कि इनके पास किसी भी तरह का कोई तर कार्स कानफरेंस पर, मैं जाना चाहती हूं कि कोई तो क्राइटीरिया होना चाहिए कि अगर आप अगर आप जोनलिस्ट कहा है, क्या आपने क्या है, मुझे एक अपना लिखा हुआ, कोई ना कोई एक पीस या एक ब्लॉग, जिसे मैं पुद को अगर कालाकार कहती हूं, त तो तीन चाहल लोगों मिलकर मेरे खिलाफ एक कोई गिल्ड बनाई है, विशाइद करली बनी है, नहीं उसकी कोई माननेता ही है, और नहीं उसकी कोई दार नहीं है, तो उस गिल्ड के चलते हो, लोगों ने मुझे धंकी देना शुरू किया है, कि मुझे बैन कर देंगे, य अपनी देश के साथ गदारी करे, अपनी ही थाली में जिसमें खाते हैं, उसी में छेद करते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहते कि मेरे बचा से तुम योगों के घर में चूला जले, और इससे जादा बड़ा एहसान आप मुझे नहीं कर सकते, कि आप मुझे बैन कीजिए, और फिल्म ने एक सुपचास करोर से जादा का बिजनस किया, और इस चीज से मुझे इतना गर्व है अपने देशवासियों पर, आप लोगों के लिए जो हो पाएगा उससे भी जादा करके दिखाएंगे, बहुत-बहुत हैं